हेलो फ्रेंड्स, मैं भावेश यादव स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल For you में। और आज मैं आपको लेकर जाने वाला हूं सन 1913 में, जहां से हमारे देश की फिल्मी दुनिया शुरू हुई थी और हिंदुस्तान को मिली थी उसकी पहली फिल्म। तो वीडियो स्टार्ट करने के पहले फटाफट जाकर मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटा दबाकर मेरे आने वाले वीडियोस का स्वागत करें।
Subscribe to my channel and press the bell icon for newly updated videos.
तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं humare bharat ke pahele film की, जिसका नाम है Raja Harischandra, जो कि एक बायोपिक थी जो उत्तर प्रदेश के अयोध्या के प्रसिद्ध सूर्यवंशी राजा Raja Harischandra, उनकी पत्नी taramati और उनके बच्चों की कथाओं पर आधारित थी। इस फिल्म के राइटर, डायरेक्टर और प्रोड्यूसर dada saheb Phalkeji थे। उन्हें यह फिल्म बनाने का आइडिया तब आया जब वे मुंबई के थिएटर पर बैठकर 1906 में आई film the life of Christ देख रहे थे, जो कि एक फ्रेंच फिल्म थी। उन्हें वह फिल्म इतनी पसंद आ गई कि उन्होंने भी एक फिल्म बनाने का फैसला किया और इसके लिए उन्होंने दो हफ्ते लंदन में जाकर फिल्म बनाने की टेक्निक भी सीखी। आने के बाद उन्होंने अपना प्रोडक्शन हाउस खोला, जिसका नाम उन्होंने फाल्के फिल्म्स कंपनी रखा, जिसमें उन्होंने एक short film growth of a pea plant बनाई, जिससे कि उन्हें अपनी आने वाले फिल्म के प्रोड्यूसर के रूप में मदद मिल सके। उन्होंने अपनी फिल्म के कास्ट एंड क्रू और लीड रोल के लिए न्यूज़पेपर में आर्टिकल भी डाला। अगर बात करें भारत की पहली Film Raja Harischandra के लीड रोल की, जिसे निभाया था Dattatraya damodar dabke ने, जिन्होंने Raja Harischandra का रोल निभाया था और इसी के साथ वे बने थे हिंदुस्तान के पहले फिल्म लीडिंग एक्टर। और साथ ही अन्ना लामुंके ने Raja Harischandra की पत्नी का रोल निभाया था, जो कि एक मेल थे। कोई फीमेल लीड रोल ना मिलने के कारण उन्हें यह रोल निभाना पड़ा था। अगर बात करें फिल्म की लंबाई की, तो फिल्म की लंबाई 40 मिनट है, जिसे बनने में 6 महीने और 27 दिन लगे थे। फिल्म का प्रीमियर 21 अप्रैल 1913 को ओलंपियाई थिएटर बॉम्बे में हुआ था और 3 मई 1913 को इसे पूरे भारत में रिलीज़ किया गया था। सो फ्रेंड्स, आज इस video में इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक नए video के साथ। और जाने के पहले अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।